नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे धनु राशि का मार्च 2023 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का मार्च 2023 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे धनु राशि के बारे में। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे सूर्य ग्रह के बारे में। सूर्य जो ग्रह है, यह सूर्य ग्रह आपके राशि का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है, क्योंकि वह आपका भाग्येश भी है, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक सत्रह तारीख के बाद यह जो रवि है, यह रवि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो पिछले करीबन दस पंद्रह दिनों में आपने देखा होगा कि आपकी जो दौड़ धूप है वो थोड़ी ज्यादा हो रही है, लेकिन काम आपके बनते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से आपका जो मूड होगा वो भी काफी अच्छा देखा जाएगा। बेसिकली देखा जाए तो आपकी जो राशि है वो कभी एक ही जगह पर स्थिर नहीं रहती, काफी ज्यादा बिजी रहती है और उसी प्रकार का कुछ वातावरण, उसी प्रकार की कुछ बातें आपने पिछले करीबन दस पंद्रह दिनों में अनुभव की होगी। तो वही जो बात है वो आगे आने वाले करीबन सोलह सत्रह तारीख देखी, तक देखी जाएगी। सत्रह तारीख के बाद का जो समय, उसमें जो ट्रैवलिंग आपने अनुभव की थी वो काफी मायने में कम होते हुए नजर आएंगे, लेकिन घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन होगी वो काफी अच्छी होगी। उसी प्रकार घर में अगर कुछ नया सामान लेना हो या फिर कुछ बड़ी बातें करनी है अधिभौतिक सुख के बारे में, तो वो भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये जो रवि का भ्रमण है जो कि आपके तृतीय भाव से चतुर्थ भाव में होगा, आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। अब ये जो मंगल ग्रह है, ये मंगल ग्रह आपके षष्ठ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक तेरह तारीख के बाद यह जो मंगल है वो आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तो मंगल के मंगल ग्रह के बारे में आपने किस पिछले करीबन चार पांच महीने में देखा होगा कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन में आप आ रहे थे, खास करके आपके तबीयत के बारे में। तो हेल्थ इश्यूज वगैरह ज्यादा हुए थे और उसके परिणाम भी आपने देखे होंगे। तो जैसे ही ये मंगल करीबन इस महीने के आ, मतलब तेरह तारीख तक वो आपके षष्ठ भाव में रहेगा, तेरह तारीख के बाद आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तो सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात, जो मंगल है वो आपका पंचमेश भी है और आपका व्ययेश भी है। तो यहाँ पर दो तीन बातों का आपने अनुभव किया होगा, स्वास्थ्य के बारे में परेशानियां आपने देखी होगी। उसी प्रकार आप अगर आप किसके रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी जो बातें हैं वो ठीक ठाक नहीं चल रही थी, छोटी मोटी बातों को लेकर स्ट्रेस, कॉम्प्लिकेशन, प्रॉब्लम वो आ रहे थे। लेकिन अब ये जो बातें हैं वो काफी मायनों में कम होते हुए नजर आएगी, खास करके तेरह चौदह तारीख के बाद। लेकिन और एक यहाँ पर थोड़ा ट्विस्ट है कि अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। हालांकि बात यह होगी कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो आपके ऊपर थोड़े हावी हो सकते हैं चौदह पंद्रह तारीख के बाद, जैसे ही जो मंगल का प्रभाव आपके सप्तम भाव पर आएगा तो वहां पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। हालांकि आपकी जो राशि है वो किसी की जो बातें हैं वो अपने पर हावी होने नहीं देती, लेकिन थोड़ा बहुत एडजस्ट करना होगा क्योंकि मंगल जो है वो आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में भी समस्याएं सामने आ सकती है, बस यही बात है। लेकिन जो बातें पिछले करीबन चार पांच महीनों में आपने खुद के सेहत के मामले में, मामले में, रिलेशनशिप के मामले में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस सहा था, वो काफ़ी मायनों में कम होता हुआ नजर आएगा। उसी प्रकार ये जो बातें स्ट्रेस टेंशन जो गर्भ, गर्भ धारणा की हुई महिला है उनके, उनके बारे में भी आपने देखी होगी, तो वो जो बातें हैं वो भी काफ़ी मायनों में कम होते हुए नजर आएंगे। खास करके जो शिक्षा ले रहे जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो बात है, मतलब जो मंगल का भ्रमण है जो कि तेरह चौदह तारीख के बाद आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा, काफी मायनों में आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। अब ये जो बुध ग्रह है, ये बुध ग्रह आपका सप्तमेश भी है और आपका दशमेश भी है, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा था। और दिनांक सत्रह तारीख के बाद यह जो बुध है वो आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। बुध का ये जो भ्रमण है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा कई मायनों में। मतलब जो भी आपके डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर कोई काम है, किसी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन या फिर नया कुछ आप करना चाहते हो, अगर आप कुछ नया आपके बिजनेस के बारे में या फिर आपके नौकरी के बारे में, आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में कुछ नया करना चाहते हो, तो ये जो बुध का भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके इस महीने के करीबन सत्रह, सोलह, सत्रह तारीख के पहले जो भी बातें हैं वो अगर आप निपटा लेते हो तो वो काफी अच्छी बात होगी, क्योंकि रवि और बुध जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेंगे दिनांक सत्रह तारीख तक, वो जो भी आपके अटके हुए काम है, पेंडिंग काम है जो कि नहीं हो रहे, जिसके बारे में आपको थोड़ा सा स्ट्रेस है या फिर थोड़े से संदेह है, उस प्रकार के जो काम है वो आप जल्दी निपटा के लीजिए और उसमें आपको सक्सेस भी मिलेगा। तो ये जो बुध का भ्रमण है वो भी आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। यहाँ पर सोलह सत्रह तारीख तक का जो समय है उसमें अगर आप कहीं पर काम कर रहे हो, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड थोड़ा बहुत बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो जो बुध का भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। गुरु जो ग्रह है वो गुरु ग्रह आपके राशि का स्वामी भी है, जो कि आपके चतुर्थ भाव में स्वयं के राशि में भ्रमण कर रहा है। यह आपका आपके राशि का स्वामी भी है और आपका चतुर्थेश भी है। बहुत ही अच्छी बात जो है वो आपके लिए हो रही है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जा रही है आप दोनों में, मतलब घर के जो लोग हैं और आप में काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग देखी जा रही है। उसी प्रकार अगर आपको नया घर लेना है, वास्तु लेनी है, वास्तु के बारे में कोई काम करना है, तो भी ये जो कालावधि है वह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो साबित होगा। देखिए सत्रह तारीख के बाद जो रवि है वो भी आपके चतुर्थ, मतलब भाग्येश भी आपके चतुर्थ भाव में आ रहा है और चतुर्थेश या फिर आपके राशि का स्वामी भी आपके चतुर्थ भाव में है, जो कि बहुत ही अच्छी बात होगी। तो इस महीने के जो गुरु का जो भ्रमण होगा वो आपके लिए काफी ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। ये जो शुक्र ग्रह है, ये शुक्र ग्रह आपके राशि के लिए नंबर एक का अशुभ फलदायी ग्रह माना जाता है, जो कि आपका षष्ठेश भी है और आपका लाभेश भी है, जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है। और दिनांक तेरह तारीख के बाद यह जो शुक्र है वो आपके सब आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। देखिए, शुक्र यदि भी आपके राशि के लिए अशुभ फलदायी है, लेकिन वो स्वयं शुभ ग्रह है, तो इस चतुर्थ भाव में उसने कुछ अच्छे परिणाम भी आपको दिए होंगे। घर के जो लोग हैं उनके साथ जो इंटरेक्शन है या फिर घर का जो वातावरण है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है। तेरह तारीख के बाद ये जो शुक्र है वो आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर दो तीन बातें थोड़ा सा ध्यान में लीजिए। अगर आप किसी के रिलेशन में छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, लेकिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, आपको कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है, आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी आपकी जो हार्मनी है या फिर कम्युनिकेशन है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। तो शुक्र का जो भ्रमण आपके पंचम भाव में होगा वो भी आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो इस समय मतलब करीबन तेरह चौदह तारीख के बाद का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि जो ग्रह था वो आपके द्वितीय भाव में था, मतलब आप करीबन साढ़े सात में थे पिछले चार पाँच सालों से, उसके अनुभव भी आपने लिए होंगे। लेकिन जनवरी के अठारह जनवरी के बाद ये जो शनि है वो आपके तृतीय भाव में कुंभ राशि में भ्रमण कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। दो तीन बातें इससे आपको पता लग सकती है। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात कि आप जो साढ़े साती है उससे बाहर निकल चुके हो, और जो शनि जो ग्रह है वो आपके तृतीय भाव में स्वयं के राशि में भ्रमण कर रहा है करेगा। फिर आने वाले करीबन सवा दो साल तक यह जो शनि है वो आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। बहुत ही अच्छी बात होगी। जो भी आप काम करोगे, मतलब लॉन्ग टर्म में जो भी आप काम करोगे उसमें आपको काफी सफलता मिल सकती है। तो काफी अच्छी बात है, शनि जो है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार ये जो राशि थी, ये जो ग्रह के राशांतर, उसके बारे में हमने चर्चा की। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। तो ग्रह योगों के बारे में अगर देखा जाए तो दिनांक दो तारीख को शनि और बुध की युति होने जा रही है आपके तृतीय भाव में, और गुरु और शुक्र की युति भी होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। यह जो शनि है, ये शनि आपका द्वितीय है, तृतीय है, और जो बुध है वो आपका सप्तमेश है और आपका धन आप सप्तमेश है और आपका दशमेश भी है। तो यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में किसी प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। उसी प्रकार दिनांक दो तारीख के आसपास या फिर दो तारीख के दिन, उसी प्रकार अगर आप किसी के अम, अम, मतलब आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो अगर किसी व्याधि से पीड़ित है तो उसके संदर्भ में भी कुछ बातें आप सामने आ सकती है। लेकिन और एक जो योग है वो काफी अच्छा होगा। दो तारीख को गुरु और शुक्र की युति जो आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेंगे, बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ फलदायी साबित होगी। घर के बारे में, वास्तु के बारे में जो भी आपको काम करना है वो कर सकते हो। कुछ अच्छी न्यूज या फिर खबर आपको मिल सकती है।
उसी प्रकार दिनांक 11 तारीख को हर्षल और बुध का लाभ योग भी होने जा रहा है। हर्षल जो कि आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके तृतीय भाव का जो बुध है वह लाभ योग करने जा रहा है और मंगल और शुक्र का भी लाभ योग होने जा रहा है। मंगल जो कि आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो शुक्र है वो लाभ योग करने जा रहा है। तो बुध और हर्षल का जो लाभ योग है उसमें आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी बात करनी है तो इन दिनों में आप कर सकते हो दिनांक 11 तारीख को। उसी प्रकार मंगल और शुक्र का जो लाभ योग है उसमें आप कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार दिनांक 14 तारीख को नेपच्यून और मंगल का केंद्र योग भी होने जा रहा है। नेपच्यून जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, उसके साथ आपके षष्ठ भाव का, आपके सप्तम भाव का जो मंगल है वो केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हैं तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है या फिर उनके स्वास्थ्य के बारे में छोटे मोटे परेशानियां जो है वो सामने आ सकती है। उसी प्रकार दिनांक 16 तारीख को मंगल और रवि का केंद्र योग होने जा रहा है। मंगल जो कि आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो रवि है वो केंद्र योग करने जा रहा है। यहाँ पर भी थोड़ा सा आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है और आपके घर के जो लोग हैं उनमें तनाव आ सकता है, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा तैयार रहना होगा। हालांकि इसका जो प्रभाव होगा वो काफ़ी ज़्यादा नहीं रहेगा, लेकिन आपको थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक 16 तारीख को नेपच्यून और बुध की युति भी होने जा रही है। नेपच्यून जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, उसके साथ जो बुध है वह युति योग करने जा रहा है। तो आपके घर में जो आपके उम्र से छोटे व्यक्ति होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान दीजिए, या फिर उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर कुछ परेशानियां सामने आ सकती है, तो बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार दिनांक 17 तारीख को रवि और बुध की युति होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। उसी प्रकार मंगल और बुध का केंद्रीय योग भी होने जा रहा है चतुर्थ और सप्तम भाव से। रवि बुध की जो युति है वो बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आप जो, आपकी जो इंटरेक्शन होगी वो काफी अच्छी होगी। घर के जो लोग हैं और आपके वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है, सैर सपाटा भी हो सकता है। मंगल और बुध का केंद्र योग भी होने जा रहा है। छोटी मोटी बातों को लेकर तकरारें हो सकती है, लेकिन इसका बहुत बड़ा प्रभाव आप पर नहीं आएगा। उसी प्रकार 27 तारीख को गुरु और बुध की युति होने जा रही है। मतलब गुरु जो है, गुरु और बुध ये दो, जो दोनों ग्रह है वो आपके राशि के केंद्र स्थान के अधिपति है। मतलब प्रथम, चतुर्थ, सप्तम और दशम स्थान के ये अधिपति है गुरु बुध, और दोनों की युति, दोनों की जो है वो युति आपके चतुर्थ भाव में होने जा रही है। बहुत ही अच्छा शुभ फलदायी योग है। जो भी महत्वपूर्ण काम वास्तु के बारे में आपने सोच रखे हैं जो कि नहीं हो रहे हैं, इन दिनों में कर सकते हो। कुछ अच्छी बातें हो सकती है, घर के जो लोग हैं उनके साथ इंटरेक्शन भी काफी अच्छी हो सकती है। अग, मतलब और एक बात, आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ पेंडिंग काम होगा तो वो भी इन दिनों में होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। तो गुरु बुध का जो गुरु बुध की जो युति आपके चतुर्थ भाव में होने जा रही है, बहुत ही अच्छी और शुभ फलदायी साबित होगी। उसी प्रकार दिनांक तीस तारीख को शनि और मंगल का त्रिकोण योग होने जा रहा है। शनि जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, मंगल जो कि आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का त्रिकोण योग होने जा रहा है जा रहा है। यद्यपि मैंने जैसे कहा कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो आप, आप पर थोड़े से हावी हो सकते हैं दिनांक सत्रह अठारह तारीख के बाद, तेरह तारीख के बाद, तो आप दोनों में अम, अ, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत एक्सट्रीम तक वो जो बात जाएगी, आप दोनों में कुछ अच्छे हारमोनी के दिन भी आएंगे। जैसे कि ये जैसे अभी मैंने कहा कि तीस तारीख को जो शनि मंगल का त्रिकोण योग होने जा रहा है, वो आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें काफ़ी अच्छी बातें, समानताएं देखी जाएगी। आप दोनों में हारमोनी अंडरस्टैंडिंग भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार यहाँ पर एक जो बात है, शुक्र शनि शुक्र और हर्षल की जो युति आपके पंचम भाव में होने जा रही है, उस पर मतलब तीस तारीख को, ये करीबन तीस तारीख को ही होने जा रही है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। और उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी जो बातें हैं थोड़ा सा एक्सट्रीम लेवल तक जा सकते हैं, आपको इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार इस महीने की जो पूर्णिमा है वह सात तारीख को है और जो अमावस है वह इक्कीस तारीख को है। पूर्णिमा और अमावस के दिन सूर्य चंद्र का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफी ज्यादा पाया जाता है। इस वजह से हमारी जो भावनाएं होती है वो काफी ज्यादा तीव्रतम देखी जा सकती है। इस वजह से इन दिनों में किसी भी प्रकार के, मतलब इस महीने के सात और इक्कीस तारीख को किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो कि बहुत सारे जो ग्रह है वो आपके चतुर्थ भाव में और आपके पंचम भाव में देखे जा सकते हैं। तो इसका मतलब यह है कि घर के जो लोग हैं उनके साथ और अगर आप किसी के रिलेशनशिप में उनके साथ क-, मतलब जो बातें हैं वो इन दिनों में थोड़ी सी अलग से हो सकते हैं। हालांकि अशुभ फलदायी नहीं, क्योंकि आपके चतुर्थ भाव में स्वयं गुरु है जो कि आपके राशि का स्वामी है, जिसका जो घर का अगर घर के घर के द्वारा या फिर घर के बारे में या फिर आपकी फैमिली के बारे में छोटी मोटी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन पिछले कई महीनों से या फिर सालों से चल रही है तो काफ़ी मायनों में मायनों में वो नॉर्मल होती हुई नजर आएगी। अगर घर के बारे में, वास्तु के बारे में या फिर आपके आपका जो कुटुंब है, जो फैमिली है उसके बारे में अगर कोई आपको काम करना है, बात करनी है, किसी प्रकार के प्रॉब्लम है तो काफ़ी मायनों में मायनों में वो नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों ये था धनु राशि का मार्च 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।